हाय फ्रेंड्स, विंटर तो ख़त्म हो गया, पर लड्डू खाने का मन है तो ड्राई फ्रूट्स का ना बना करके मैं देखिए सारे ड्राई फ्रूट्स की इसमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं सिर्फ क्या क्या यूज कर रही हूँ तो चलिए शेयर करती हूँ। तो सबसे पहले एक कढ़ाई लें, उसमें चार टेबल स्पून भर करके घी डाल लें और इसमें मैं 50 ग्राम मखाना डाली हूँ फ्रेंड्स। तो 50 ग्राम मखाना आप इसे घी में अच्छे से तब तक भुनें जब तक ये मखाना क्रिस्पी ना हो जाए। और बहुत ही इजी रेसिपी आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। मेरी हमेशा यही कोशिश रहती है कि इजी भी रहे और जल्दी भी बनने वाला हो। तो आप देख सकते हैं कि पूरा घी सोख कर लिया है मखाना। अब इसमें मैं डाल रही हूँ कोकोनट पाउडर ढाई सौ ग्राम। तो ढाई सौ ग्राम कोकोनट पाउडर डाल के एक मिनट के लिए हाई फ्लेम पे ही आप इसे अच्छे से गर्म कर लें। इस तरह से कोकोनट जब गर्म हो जाता है तो आप इसे महीनों रखें, आपकी लड्डू ख़राब नहीं होगी। तो फ्रेंड्स इस तरह से मैं भून ली हूँ। अब इसे गरम में ही मुझे मिक्सी के जार में डाल के इसे हमें इसको पीसना है। तो इसे पीसने के लिए जल्दबाजी ना करें, मिक्सी को थोड़ा चलाएं, बंद करें, थोड़ा चलाएं, तो ये अच्छे से पीस जाएगा। जब अच्छे से पीस जाए तो इसमें मैं गुड़ पाउडर डाल रही हूँ। ये ऑर्गेनिक गुड़ पाउडर है, आप कोई भी गुड़ पाउडर ले सकते हैं या गुड़ ले सकते हैं। पतंजलि का भी आता है और भी कंपनी का आता है, या कोई भी गुड़ हो वो भी ले सकते हैं। गुड़ डाल करके उसमें मिक्सी में चला लें। इसमें गुड़ फ्रेंड्स कितना है, इसमें डेढ़ सौ ग्राम में सिर्फ मात्र गुड़ डाली हूँ। अगर आपको ज़्यादा मीठा खाना हो तो पचास ग्राम और ले सकते हैं, पर डेढ़ सौ डेढ़ सौ ग्राम इसमें गुड़ है, ढाई सौ ग्राम कोकोनट पाउडर और पचास ग्राम मखाना है और वन टीस्पून इसमें इलायची पाउडर है। बस सबको मिक्स कर लेना है। और फ्रेंड्स ये थोड़ा गर्म ही लगेगा, तो आप जब हाथ से टच करेंगे तो आपको महसूस होगा कि ये हल्का गर्म है। तो बस इसे गर्म में ही मिक्स करें और इसे गर्म में ही गोल गोल लड्डू बना लें। तो लड्डू के आकार छोटे बड़े कैसे भी रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर किन्हीं को लड्डू बांधने में प्रॉब्लम होती हो तो वो इसमें घी की मात्रा बढ़ा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स बहुत ही इजी और सिंपल लड्डू है, ये कोई भी सीजन में खा सकते हैं। बोलते हैं विंटर में थोड़ा गर्म चीज़ खाना चाहिए, इसलिए ड्राई फ्रूट्स ज़्यादा यूज करते हैं। पर गर्मी आ गई तो मैं सोची चलो कम ड्राई फ्रूट्स में सिर्फ कोकोनट की लड्डू बनाई जाए। तो आपको कैसी लगी बताइएगा ज़रूर। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो चलिए सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा जो फर्स्ट टाइम आए हैं, शेयर भी कर दीजिएगा और लाइक भी कर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलूंगी। Bye bye, thanks for watching.